पीम नरेंद्र मोदी ने जाती के सहारे सपा बस्पा पर साधा निशाना और राजनीती करने वालों पर तीखी तिपड़ी करते हुए कहा कि सपा बस्पा के लोग मेरी जाती को लेकर प्रमार पत्र बाट रहे हैं तो मैं बता देना चाहता हूं कि मेरी जाती अती पिछड़ी जाती है और वहीं मायवती ने पिम मोदी के दिये भाशर में कहा कि सिर्फ राजनीती के चलते मोदी अगड़े से पिछड़े बन गये हैं और वहीं ओम प्रकाश राजभर ने कहा जब पिछड़ों ने साथ छोड़ा तो पिम खुद को अती पिछड़ी जाती का बताने लगे हैं पिम मोदी ने सीतापुर, हर्दोई और करनौच की रहनियों में मायवती, अखलेश और कॉंग्रेस पर जम कर हमला बोला पिम मोदी ने सपा और बसपा के लोगों पर निशाना साथ तेवे कहा कि यह लोग मेरी जाती को लेकर प्रमार पत्र बाट रहे हैं लेकिन मैं बता देना चाहता हूँ कि मेरी जाती अती पिछड़ी है और इतनी छोटी है कि मेरे गाउं में एक दो ही घर ऐसे हैं जो हमारी जाती के हैं मैं बहुत ही समानी समाच से आता हूँ लेकिन यह अती पिछड़ा ही देश को आगे ले जाएगा कि ये भी देखिए अब ये मेरे पिछडे पन का सर्टिपिकेट भी बाटने लगे हैं कि वो मेरे पिछडे होने का मजात उड़ा रहे हैं कि साथियों हर चुनाव में इन लोगों का जब पराजे सामने दिखने लगता है तो ये खेल शुरू हो जाता है दो चरण में इनके हाल इतने खराब हो गए कि चाओं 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 करना शुरू कर दिया वहुश्वादी और आउसरबाजी लोग सिर्फ अपने ही हित्की सोते हैं अपने बारे में ही सोते हैं इनको देश से कोई मतलब नहीं है आज अगर इनके अस्तित्व पर संकट है तो ये मोदी के कारण नहीं है इनके अपने कारणामों के कारण है वैपियम मोदी के हमले के जवाब में बसपा प्रमुक मायवती ने कहा कि मोदी सरासर जूट बोल रहे हैं चुनावी राजनीती का फायदा लेने के लिए मोदी ने गुजरात में अपने आपको पिछड़ी जाती में शामिल करवा लिया था मायवती ने कहा राजनीती लाप पाने के लिए मोदी ने जात पात का दाव खेला है और मोदी जनम जात से पिछड़े नहीं है वो सर्फ अपने शरारती अंदाज में लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं और कभी भी मैंने ये अखिलेश ने पियम मोदी को नीच नहीं कहा हमने पूरी इज़ट और सम्मान के साथ उन्हें उची जात का बताया है नरेंदर मोदी पहले अगली जाती में ही आते थे यानि कि अपर कास्ट समाज में ही आते थे लेकिन गुजरात में अपनी सरकार के चलते हुए फिर इन्होंने अपने राजनितिक लाब के लिए वे पिछ़़ों का भी हक मारने के लिए अपनी अगली जाती को यह वहां पिछ़़े वरग में शामिल करवा लिया था तो फिर इसमें हमने इनकी जाती के बारे में यह हैं क्या गलत बोल दिया है कि यह यानि कि स्री नरेंदर मोधी, स्री मुलाइम सिंग यादव वे इनके बेटे, स्री अखले सियादव की तरह जन्म जात पिछड़े वरक्के नहीं हैं अगर देखा जाये तो सियासत वो रजगुला है जिसकी मिठास एक दूसरे की तीखी तिपड़ी करने के बाद ही पूरी तरह मीठी हो जाती है जिसकी मिठास कोई नेता छोड़ना नहीं चाहता, रजगुला तो रजगुला राजनीती में बचाओ रशीरा भी कभी कभी इस राजनीती में काम आ जाता है ब्यूरो रिपोर्ट प्राइम टीवी